प्रेंस मैं हूं समीर और आप देखरें समाचिक खबर हिंदी टीवी नियूज इस वक्थ हमारे सर्ट 24 नियूज भी महुझूद है एक नमबर मालवनी मलाड वेस्ट में राष्टवादी पार्टी की तरफ से राधना परदरशन किया गया आई एम आपको जानते हैं दिखात है कि किस वज़े से क्या जा रहा है इसकी असल वज़ा यह है गए 35 सालों से संसद में जनता का कारे करने वाले एक निश्टावान इस राज्य के आमदार आधर नियूज जहिंद पादिल साब जो महारा हमारे महाराष्ट राज्य प्रदेश के अद्देख्ष है उनको निल दिश्या सालियन का विशय बार-बार मुद्दा लाया जाता है सधन में एक सधन जो होता है सर्व सामन जनता जो होती है उनके हित के लिए वहाँ पर बैठे जाए सारे आमदार होते मंत्री मोदे होते हैं लेकिन एक भी विशय जनता के हित में ने आया जो महेंगाई के बा CBI ने देखा है जाच हुई है उसके अंदर निर्दोष उस समय भी निर्दोष बताया गया था अधित्य ठाकरे जी को लेकिन बार-बार वो मुद्दे लाकर सब लोगों को ब्रहमित करना ये इनका काम है आप ब्रहमित किसलिए कर रहे हो जनता का हीद का विशे कब लाओगे आज सदन जब चलता है तो लाखो करोड़ रुपे खर्च होते है जनता के जेब में से ही जाते है ना तो जनता का हिद होना चाहिए जनता का कुछ अच्छा काम होना चाहिए जो आज गाओं गाओं में देखो किसानों की क्या हलत है किसानों की खेती की क्या हलत है आज भी आवकाली बारिश मतलब बिन बिने बारिश जो आती है अनेक महारष्ट के अंदर जाओगे तो बहुत सारे किसान दुखी है उनको आज तक इन्होंने जेओ जीडिपी दिया हुआ अभी तक मिला नहीं है ना किसान जो मांगावा पैसा उनको मिला नहीं है और इतनी जुटी स कली दो दिन पहले कहा कि यह जाच हुई थी इसके लिए उनके उपर हक बंग लाया जा रहा है अभी वो कहते कि नहीं लाएंगे आज उनकी सत्ता है ताना शाह उदर बैटा है दिल्ली में यह ताना शाह कर रहा है लेकिन आज मुझे एक अच्छी बात लगी इनके सुब्र इनको अकल ही नहीं है इसलिए अकल नहीं है कि वहाँ पर जो कॉरिडर बनाया जाना बनाना चाहते है लेकिन वहां के समस्त जो पंडरबर की जनता उसके विरोध में है वो कहते हैं कि यहां पर उसकी आवशकता नहीं है लेकिन सुब्रमानियन स्वामी जी ने कहा कि यहां पर कुछ अच्छे ओ जो नदी है चंद्रभागा जो नदी इतनी गंदी हो चुकी है बहुत हिंदु धरम के लोग पर पुरे देशते आते नहाते धोते हैं पवीत्र बनाओ उधर एक अच्छा एक एरपोर्ट अच्छा बनाओ एक करेडर बनाने क्या हो शकता क्या है लोगो आपको दिखाए देगा यह हलत इसी बनाई और अधरनिया जहिंत पाडिल साब ने जो आवाज उटाए जनता के हित के लिए उनलों ने कहा कि निरलज्य है निरलज्य सरकार निरलज्य लोग हो आप लोग जनता का विश्य लाओ आप निरलज्य का मतलब मराटी में मैं बता क्योंकि बहुत कम पड़ेली के लोग है उनके अंदर यह जो खोके सरकार गई है को कोई बांगर है और मुख्यमंतिक इतने बड़े तो एक बार जाके गूगल पर देख लो उतनी चलो ठीक है पड़ा पड़ेली के नहीं हो तो कम से कम आपके बाद बुद्धी मत्ता तो हो क्योंनी चाहिए आपन कौनसे विशाय पर आये हैं जनता के हित के लिए कहते हैं कि हमने चार मेने में जो ढ़ाए साल में इन्हों ने ने किया उतने हमने पात साल में सारे की सारी चीज़े पूरी कर दी लेकिन इसारी जुटी बात है और मैं वापस एक बार कहना चाहता हो जैन्त पारिटी साब फीर आयेंगे उनका वृत वाकिया है लोगों को गुसा आएगा तो घुस्ते में हमको गुसा नहीं आना चीए लेकिन अगर कोई अपने टपे में आया तो उसका कारेकम कर देना चाहिए तो कभी ना कभी हमारे टपे में ये लोग भी आएंगे उनका कारेकर हम जरूर करेंगे अच्छा सर्व एक और इस तो कभी-कभी थोड़ा थोड़ा शक होता है कहीं से तो क्योंकि एक तरफ राजु गांदी इतने जोर से चल रहे हैं रावल गांदी इतने जोर से चल रहे हैं इतने तेजी से चल रहे हैं और इतना बड़ा प्रतिसाथ उ करोना भारत देश में तो नहीं आ रहा है लिकिन ठीक है अगर कोरोना आता भी है तो राउल गांदुजी जरूर उनके उपर कुछ निरने लेंगे आपने चलने वे कारिकरता को मास लगाएंगे मास लेके लिए रैली निकालेंगे उसके अंदर बहुत सारी उपाय है धेर सार पर जो रखा मलार तालुका के तरफ से सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा साब ने जैसा भी का कि 33 साल से इतना सालों से विदान बहुन में जो अमारे आधर्णी जेरेन पाटिन साब ने अपने इतने सालों से कारेकर समाला विदान बहुन में कभी आज तक ऐसा नहीं इतना के तैत हम किसी को भी चुनके हम अपने प्रशनों वहाँ पर निर्मान करने के लिए हम विदान बहुन में बेशते हैं अगर इस तरह की सिर्फ प्रशनों उपस्तित करने पर आप लोग इस तरह के माननी है आधर्णी है जेरेन पाटिन साबको आप निलम्बित करते ह बड़े दुख की बात है इस तरह का कारेबार वहाँ पर चल रहा है अगर आपको ऐसा लगता है कि हम प्रश्टाचार के उपर आवाज उठाने के उपर आप लोग निलम्बित कर रहे हो आप लोग अगर सीमावात के जो चल रहा है उसके उपर प्रशनों निमान शेती लो शक्षा में आपको दिखाएंगे पूरी पिच्चर यहीं आप सब्सक्राइब आज हम लोगों ने जो मलाड तालूका में जो यह मोर्चा आयोजग किया है गनेश शिंदे मुंबे सचिव राश्टावधी कॉंग्रेस पार्टी का आदर निया हमारे जैन पाटिल साहब इन इस इडी सरकार काम मिशेद करते हैं कि 33 साल से इस महाराष्ट की राजनीती में जैन पाटिल साहब है और उनके मुंसे कभी भी अपशब्द नहीं निकला और उन्होंने सिर्फ इतना ही का अध्यक्षे महद है कि काय निरलज्य पना चालू है तो इतनी सी बात पे इन्होंन प्रण्वी जो है आपने आपको बहुत बड़ा चानक के समझते हैं लेकिन उनको भी अगर संसर्द में आप देखोगे तो लोगों की आवाज रखते हुए जैन पाटिल साहब ही उनको भारी पढ़ जाते हैं क्योंकि जैन पाटिल साहब ये लोगों की बात करते किसानों क बात करते हैं मज़्धरों की बात करते हैं तो राष्टाबादी कोंग्रेस बक्षाँस्था हैं राष्टावादी कोंग्रेस अगैशा अगे बड़ो ह nano साह अवार साभ आगे बड़ो हम तुमारे साह' सा नट इस reefs TWOो INTRO κोंग्रेस पक्ष्यеждा है निना मर्ट आचाहा है पाकिस्तान मदे जावा तुछी का अलत करका बगा अपने से देश है क्या मदे तुमाला सोतंतर बने पुर्णा जाए तो अधिकार है समाची कपरे हिंदी टीवी न्यूस चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन दबाना ना भूले अगर अच्छा लगे तो शेर और लाइक जरूर करें अगर आप हमारे साथ जुनना चाहते हैं किसी भी तरीके का न्यूज ए अड़र्टाइजमेंट देना चाहते हैं तो हमें इस नंबर पर कॉल करें 7666471110 धन्यवाद